हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है श्वेता। स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel S W T study zone में। लिसनर्स, आज की इस वीडियो में हम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि व्यवसायिक संगठन के यूनिट सेकंड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें मैं यूनिट सेकंड से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स डिस्कस करने वाली हूँ। सो लिसनर्स, जो टॉपिक है वो है फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि फॉर्म्स बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के कितने हैं वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन करने वाली हूँ। एक और बात लिसनर्स, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड सारी वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, तो अगर आपको देखना है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को देख लें। इसमें मैं आपको सिर्फ फॉर्म्स या टाइप्स कह सकते हैं आप इसको बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के, वही डिस्कस करूँगी। सो, इसमें मैं जो डिस्कस करने वाली हूँ वो है sole proprietorship, यानी कि एकल स्वामित्व के बारे में या फिर एकाकी स्वामित्व भी कह सकते हैं। इसके बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें मैं इसकी मीनिंग के बारे में बनाने बताने वाली हूँ, इसकी परिभाषा के बारे में यानी डेफिनेशन के बारे में और इसकी विशेषता के बारे में इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। लिसनर्स, एक और बात, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ कर लीजिएगा। अब आइए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस वीडियो में मैंने शेयर किया हुआ है एकाकी स्वामित्व का अर्थ, यानी कि मीनिंग ऑफ sole proprietorship. तो सबसे पहले एक जनरल सी मीनिंग जान ले लिसनर्स। तो जो sole proprietorship है यानी कि एकाकी स्वामित्व है, दो शब्दों से मिलकर के बना है, यानी कि पहला है एकाकी, दूसरा है स्वामित्व। एकाकी का मतलब होता है एक, और स्वामित्व का मतलब कि आप समझ ही रहे जो उसका स्वामी हो, यानी कि जो जिस बिजनेस का एक ही स्वामी हो उसी को एकाकी स्वामित्व कहते हैं। तो अब आइए देखते हैं कि इसमें मैंने क्या लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं एकाकी स्वामित्व व्यवसायिक संगठन का वह स्वरूप होता है लिसनर्स जिसका स्वामी एक केवल एक ही व्यक्ति होता है, यानी कि जिसमें केवल एक ही ओनर होगा उसी को हम एकाकी स्वामित्व कहते हैं। इसे हम एकाकी व्यापार भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें केवल एक ही व्यक्ति इस बिजनेस को चलाता है। तो व्यापार का जो समस्त उत्तरदायित्व होता है, जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, सिर्फ और सिर्फ एक ही व्यक्ति पर इसमें होती हैं, उसी के कंधों पर होती हैं, इसीलिए इसे एकाकी व्यापार भी कहते हैं। एकाकी व्यापार को के और भी अधिक नाम है, जैसे कि व्यक्तिगत साहसी भी कहते हैं, यानी कि इंडिविजुअल इंटरप्रेन्योर। दूसरा है व्यक्तिगत स्वामी यानी इंडिविजुअल ओनर, तीसरा है व्यक्तिगत व्यवस्थापक यानी इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजर, और एकल स्वामी यानी कि sole proprietorship भी कहते हैं। तो इन सारे नामों से भी आ जाए अगर एग्जाम में तो आप ये मत सोचिएगा कि कोई और क्वेश्चन पूछ लिया गया है या फिर आउट ऑफ सिलेबस है। ये सारे की सारी एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहा है, वो भी है sole proprietorship. तो ये रही इसकी मीनिंग। अब आइए चलते हैं परिभाषा पे। तो जैसा कि लिसनर्स आप परिभाषा में देख सकते हैं, मैंने सर्वश्री लुई हैने की परिभाषा दी हुई है एकाकी स्वामित्व में। यानी कि एकाकी स्वामित्व के बारे में इन्होंने क्या कहा है, तो इनके अनुसार एकाकी स्वामित्व व्यवसाय का वह स्वरूप है जिसका प्रमुख एक ही व्यक्ति होता है। यानी कि इन्होंने भी देखिए एक ही बात बोली है कि जिसका जो मेन हेड होता है वो एक ही पर्सन होता है, जो उस, उसके समस्त जो भी वर्क होती है, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, समस्त उसी की होती है, वही उस उसके क्रियाओं का संचालन भी करता है और जितना भी प्रॉफिट या लॉस होगा वो सब उसका संपूर्ण भार, उसका पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पर आती है, वो सिर्फ और सिर्फ ओनर पर आती है। यानी कि प्रॉफिट हुआ तो उसी वही कमाएगा और लॉस हुआ तो उसी को उसका हर्जाना भुगतना होगा। तो ये चीज़ इन्होंने एकाकी स्वामित्व के परिभाषा में बोली है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही हों। लिसनर्स, अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलिएगा। आइए चलते हैं आगे, आगे वाले आगे नेक्स्ट में डिस्कशन करने वाली हूँ एकाकी स्वामित्व के विशेषताओं के बारे में। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सबसे पहला मैंने डिस्कशन किया है एकाकी स्वामित्व, यानी कि इसको इंग्लिश में कह सकते हैं sole proprietorship. ये सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है, सबसे पहला लक्षण या विशेषता है sole proprietorship का। जिसे कि हम बता मैंने बताया कि एकाकी व्यापार पर केवल एक ही व्यक्ति का अधिकार होता है, यानी कि इसके समस्त कार्य का उत्तरदायी सिर्फ ए, सिर्फ एक व्यक्ति के कंधे पर होता है। ये पहला कैरेक्टरिस्टिक्स था। दूसरा है आपका असीमित उत्तरदायित्व, यानी कि इसको इंग्लिश में कहते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी, यानी कि इसमें स्वामित्व एवं जोखिम सहभागी होते हैं। यानी कि जो ओनर होगा, अगर मैंने पहले ही आपको बताया कि जो प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट भी उसी का और लॉस होगा तो लॉस भी उसी का, तो इसमें अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, यानी कि असीमित उत्तरदायित्व होता है ओनर के ऊपर। तीसरा, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर लिसनर्स, तीसरा है वैधानिक शिष्टाचारों से मुक्त, यानी कि इसको इंग्लिश में कहते हैं नो लीगल फॉर्मेलिटीज़, यानी कि हम जब sole proprietorship को आरंभ करने के लिए किसी भी आपको लीगल फॉर्मेलिटीज़ की पूर्व करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि हम रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो उसकी आवश्यकता इसमें नहीं होती है। कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार किसी प्रकार का बिजनेस कर सकता है अपने, और वो बंद भी कर सकता है। तो ये चीज़ें इसमें होती हैं। नेक्स्ट बात कर लें तो पूंजी पर एकाधिपत्य, यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं sole proprietorship ऑन कैपिटल, यानी कि एकाकी व्यापार यानी sole proprietorship में जो भी लगाई जाने वाली पूंजी का प्रबंध है वह स्वयं कौन करता है, ओनर करता है, समस्त पूंजी वही लगाता है। अगर अगर कम पड़ जाए पूंजी तो वो दूसरों से या लोन भी ले सकता है या इंटरेस्ट पे ले सकता है और अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सकता है। तो ये इसका नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स था।
नेक्स्ट के बारे में बात करें, व्यापार के चुनाव की स्वतंत्रता यानी कि freedom of selection of business, यानी कि sole proprietorship को यानी कि सिंगल ओनर होता है तो उसको ये फ्रीडम होता है कि वो किसी भी तरीके का व्यापार को वो आरंभ कर सकता है, पूर्ण रूप से स्वतंत्र रूप से कर सकता है। उसको किसी से अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं कि किंतु यदि किसी कुछ विशेष के व्यापार पर राज्य का नियंत्रण हो तो उसे प्रारंभ करने से पूर्व राज्य की अनुमति लेनी होगी। तो ये चीज़ इसमें बताई गई है। नेक्स्ट है आपका एकाकी प्रबंध। एकाकी प्रबंध का इंग्लिश में कहते हैं सोल मैनेजमेंट। सोल मैनेजमेंट में क्या बोला गया है लिसनर्स की एकाकी व्यापारिक यानी कि sole proprietorship संस्था का स्वामी ही साधारण उसका संगठ मैनेजर भी होता है, यानी कि कह सकते हैं कि एक ही व्यक्ति है तो मैनेजर है, डायरेक्टर है, एक ही है तो वही सारी चीज़ें देख रहा है तो उसको हम मैनेजर भी कह लेते हैं। तो एकाकी प्रबंध यानी कि खुद ही उसको मैनेज करने का काम करना होता है, खुद ही उसको प्रबंध करने का काम करना होता है। तो ये इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में, विशेषताएं में बताई गई हैं। तो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी लिसनर्स। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी इशू है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.